नेक्स्ट है 29 नंबर चैप्टर है हमारा sastrakarma vidhi अध्याय। इसमें आप आइए 15 नंबर श्लोक, 15 नंबर श्लोक में आइए आप। यहाँ पे बोला शस्त्र प्रयोग से पहले क्या क्या कर्तव्य हैं। तो प्राक शस्त्र कर्म कर्मश्चेष्टम भोज अन्नम आतुर, यानी जो इष्ट अन्न है, शस्त्र कर्मणि च इष्ट भोजियेत आतुरम, तो जो आतुर को प्रिय है ऐसा भोजन उसको देना चाहिए। पानपम पायेद मद्दम तीक्ष्णम हाईलाइट किया, यो वेदना असक्षम, यानी जो वेदना को सहन नहीं कर पाएगा पेशेंट उसको तीक्ष्ण मद्य सेवन है। इसको हाईलाइट करके एक तरीके से एनेस्थेटिक रेफरेंस जो है एनेस्थीसिया का वो यहाँ पे आया कि जो वेदना को सहन नहीं करता तो उसको तीक्ष्ण मद्य पिलाने को बोला है। तीक्ष्ण मद्य में, मद की अवस्था में क्या होगा, उसको वेदना का ज्ञान नहीं होगा, ठीक है। नेक्स्ट इन्होंने बताया है, देखिए 16 नंबर श्लोक की जो फर्स्ट लाइन है, अन्यत्र मूढ़ गर्भ अश्म मुख रोग आतुरम, यानी मूढ़ गर्भ है, अश्मरी है, मुख रोग है या उदर रोग है, इनमें रोगी को मद्य भी नहीं देनी चाहिए और अन्न भी नहीं देना चाहिए। तो इस तरीके से हमने सुश्रुत में भी पढ़ा था, पहले सबको उन्होंने बोला शस्त्र कर्म करने से पहले लघु भोजन करो, फिर कुछ कंडीशंस बता दी कि ये ये कंडीशन है जिनमें आप भोजन नहीं कराते हो, ठीक है। फिर नेक्स्ट आता है हमारा 59 नंबर श्लोक में, इसमें देखिए क्या लिखा है, बंधस्तु 10 पंच च, जो बंधन बताए गए हैं वो 10 पंच यानी 15 हमारे इन्होंने बताए हैं। सुश्रुत के अकॉर्डिंग 14 प्रकार का बंधन होता है, इन्होंने 15 बताई है, नंबरिंग आपने हाईलाइट की। फिर उसके बाद है हमारा, इन्होंने भी क्या है जब जैसे एक्सप्लेन किया है इनको, जैसे आप देखोगे कोश है जो अंगुली परवशु बांधा जाता है, स्वस्तिक कर्ण अक्षादि कर्ण कक्षा आदि पे, मोतोली बंद कहाँ बांधा जाता है, चीन कहाँ होगा, संवाद अंगों पे कौन सा, अनुवेलितम तु शाखाशु, ये सब सेम बोला है। आप देखना ये जो 60 नंबर श्लोक के नीचे 1 2 3 4 करके लिखा हुआ है ना, तो 4 नंबर श्लोक में देखिए इसमें ये क्यों लिखा हुआ है, जैसे इनका एक पूरा ऐसे वो नहीं है ये रेफरेंस ना, मतलब है इसी में ही, लेकिन मेन श्लोक से हटके अलग बोला जा गया है इसको। तो 4 नंबर श्लोक की सेकंड लाइन को हाईलाइट करना, विलंबिनी तथा उत्संग, विलंबन जिनका होता है, जो लटकने वाले अंग हैं उनमें उत्संग बंद बांधा जाता है, जो इन्होंने एक्स्ट्रा बोला। 14 तो सेम सुश्रुत के समान ही बोले, ये 15 नंबर वाला उत्संग अलग बोला, ये भी किस पे, विलंबिनी, जो लटकने वाले अंग है जैसे बाहु आदि पे बांधा जाता है उत्संग बंध, ठीक है।
नेक्स्ट उसके बाद आता है हमारा 72 नंबर श्लोक में आइए आप। 72 नंबर श्लोक में जहां पे आपको बंधन नहीं बांधना है वो क्या क्या पॉइंट्स हैं हाईलाइट करना। कुष्ठी नाम अग्नि दग्धा नाम इंपॉर्टेंट है बहुत ज्यादा। कुष्ठ का पेशेंट है, अग्नि दग्ध हुआ है किसी को, पीटिका मधुमेही नाम, मधुमेह की पीड़िकाएं जो होती हैं वो हो गई हैं, उन पे नहीं बांधना। कर्णिका च उन्द्रुक विषय आपने हाईलाइट किया, उन्द्रु मीन चूहे के विष से उत्पन्न हुई जो कर्णिका है उसमें। क्षार दग्धा विषान्विता को आपने हाईलाइट किया, क्षार से दग्ध है, विषयुक्त कोई व्रण है। बंधनिया नाम न मांस पाके गुद पाके च दारुणे आपने हाईलाइट किया, मांस पाक है या फिर गुद पाक है, ये इतनी कंडीशन है जिनमें बंधन आपको नहीं बांधना चाहिए, ठीक है। कुष्ठ का पेशेंट है, अग्नि दग्ध का, क्षार दग्ध का, मधुमेह की पीड़िकाएं हैं, उन्द्रुक विष है, और मांस पाके और गुद पाके आपने हाईलाइट किया, इनमें क्या है, बंधन नहीं बांधना चाहिए।